आज की यह वीडियो यूनिवर्सिटी व कॉलेज के सभी B A B S C B com के स्टूडेंट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी होने वाली है, तो ये वीडियो आपको कंप्लीट ज़रूर देखना है। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि जो आपकी परीक्षा 2024 और 25 के सेशन के होने वाली है, क्योंकि इस बार जो परीक्षा होगी वो 2024 और 25 के सेशन की होगी, तो 2024 और 25 के सेशन की जो B A B S C B com के फर्स्ट, थर्ड व फिफ्थ सेमेस्टर की जो परीक्षाएँ होंगी वो objective होंगी या फिर लिखित होंगी। यानी कहने का मतलब परीक्षाएँ लिखित होंगी या फिर बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे। लिखित का मतलब आप लोग समझते हैं कि क्वेश्चन आएगा, मतलब क्वेश्चन पेपर मिलेगा, क्वेश्चन होगा और आपको उत्तर पुस्तिका मिलेगी, उस पर आप लोगों को उत्तर लिखना होगा, ठीक है। और जो objective बेस पे एग्जाम होता है जिसको बहुविकल्पीय बोलते हैं, इसमें एक क्वेश्चन रहता है, चार ऑप्शन रहते हैं, जो सही होता है उसे आपको टिक करना होता है, ठीक है। यानी कि आपका objective पेपर होता है, ठीक है, ऑप्शनल जो सही होता है उसे आपको टिक करना होता है, ठीक है। तो इस बार 2024 और 25 के सेशन में जो फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनकी परीक्षाएं लिखित होंगी या फिर objective होंगी, टिक करने वाला आएगा या फिर लिखने वाला आएगा, ये आपको जानकारी होनी चाहिए। और बहुत सारे स्टूडेंट कन्फ्यूज हैं भी हैं, बहुत सारे स्टूडेंट जानना भी चाह रहे हो, तो चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो इस बार जो फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर की जो परीक्षाएँ होने वाली हैं, ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में जो परीक्षाएँ हैं वो लिखित ही होंगी, ध्यान से सुन लीजिएगा, ठीक है। अगर परीक्षाएँ लिखित ही होने वाली हैं, जैसे कि कुछ यूनिवर्सिटी हैं जिनका मैं आपको नाम बता दे रहा हूँ, ध्यान से सुनेंगे। जैसे कि इस बार हालांकि हमेशा होती हैं, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं हमेशा लिखित ही होती हैं, और पूर्वांचल यूनिवर्सिटी में भी परीक्षाएं हमेशा लिखित होती हैं, इस बार भी लिखित ही होंगी, ठीक है, जो आपका 2024-25 में पेपर होने वाला है। और जो एक प्रमुख यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है कानपुर यूनिवर्सिटी में, हालांकि कुछ बार कानपुर यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं लिखित होती हैं और कुछ सेमेस्टर परीक्षाएं objective होती हैं, लेकिन इस बार जो परीक्षाएं हैं वो आप सभी की लिखित ही होने वाली हैं, ठीक है। और आ, और एक और बड़ी यूनिवर्सिटी है जिसका नाम आजमगढ़ यूनिवर्सिटी, आजमगढ़ यूनिवर्सिटी में भी परीक्षाएं इस बार जो हैं वो लिखित ही होंगी। सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में भी परीक्षाएं इस बार लिखित ही होंगी, ठीक है। और राजेंद्र सिंह रज्जू भैया यूनिवर्सिटी में भी परीक्षाएं इस बार लिखित ही होंगी, ठीक है। बरेली यूनिवर्सिटी में भी परीक्षाएं इस बार लिखित ही होंगी, ठीक है। और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में भी परीक्षाएं इस बार लिखित ही होंगी, ठीक है। कुल मिला के लगभग लगभग जो यूनिवर्सिटी हैं उसमें इस बार परीक्षाएं जो हों वो लिखित ही होंगी, मतलब कि आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा, उत्तर पुस्तिका मिलेगी, उस पर आपको आंसर लिखना होगा। और कुछ यूनिवर्सिटी हैं जिनका नाम सुन लीजिए, जैसे कि डी डी यू है, यानी कि दीनदयाल उपाध्याय में परीक्षाएं हमेशा जो है वो B A B S C B com के फर्स्ट, थर्ड व फिफ्थ सेमेस्टर की या फिर सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा हमेशा objective ही होती है, यानी कि बहुविकल्पीय ही होती है, ठीक है। तो इस बार भी बहुविकल्पीय ही आप सभी की परीक्षाएं होंगी। डी डी यू यानी कि दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं बहुविकल्पीय ही होंगी, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। बाकी एक दो यूनिवर्सिटी और हैं जिनमें भी परीक्षाएँ इस बार objective यानी कि बहुविकल्पीय ही क्वेश्चन आने वाले हैं, लेकिन अभी कंफर्म नहीं हुआ कि हंड्रेड परसेंट बहुविकल्पीय ही आएंगी। जैसे भी कंफर्म होगा हम आपको इन्फॉर्मेशन कर देंगे, लेकिन जो कंफर्म है वो मैंने आपको बता दिया कि किन किन यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं, उसमें कंफर्म है कि लिखित होंगी। और डी डी यू में हमेशा बहुविकल्पीय होती है, ये भी कंफर्म है कि इसमें objective ही, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे। बाकी अगर आपको अपनी यूनिवर्सिटी के बारे में स्पेशल जानकारी चाहिए कि हमारी यूनिवर्सिटी में इस बार परीक्षाएं बहुविकल्पीय होने वाली हैं, परीक्षाएं जो है वो लिखित होने वाली, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, objective आएंगे या फिर लिखित आएंगे, तो अगर आपको जानना है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में अपनी यूनिवर्सिटी का नाम कमेंट में लिख दीजिएगा और पूछ लीजिएगा कि सर ये हमारी यूनिवर्सिटी है, हमारी यूनिवर्सिटी में इस बार परीक्षाएं लिखित होंगी या फिर objective होंगी, यानी कि subjective होंगी या फिर objective होंगी। आप क्वेश्चन पूछेंगे तो हम आपका उसका आंसर दे देंगे, ठीक है। अगर आपको पर्सनल जानकारी चाहिए, बाकी टेलीग्राम व्हाट्सएप से ज्वाइन हो सकते हैं। यही क्वेश्चन आप सभी का था तो मैंने सोचा डाउट क्लियर कर देते हैं। बाकी एग्जाम की तैयारी इस चैनल से आपको हम कराएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका अपना ही चैनल success2u। बाकी कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।